नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Omveer tyagi physicist पर। आज मैं आपको कराने जा रहा हूं अपनी ग्यारहवां सीरीज़, जिसके अंदर टॉप टेन क्वेश्चन हैं हमारे General science से, जो कि हर एग्ज़ाम में पूछे जाते हैं। तो आगे बढ़ते हैं। आज का पहला क्वेश्चन, यदि एक पिता का रक्त वर्ग ए है और माता का ओ, तो उनके पुत्र का कौन सा हो सकता है? पहला है बी, दूसरा ए बी ओ, तीसरा है बी ए बी अथवा ओ। तो कौन सा हो सकता है? तो इसका सही आंसर होगा पिता, पिता से बनता है तो ओ हो जाएगा। क्या हो जाएगा? ओ। अगला क्वेश्चन, यदि कोई, कोई बी प्रकार के रक्त वाला व्यक्ति किसी आकस्मिक संकट में किस प्रकार के रक्त वाले आदमी को रक्तदान कर सकता है? जब बी अगर आ जाए, बी, बी रक्त वाला है तो बी वाला बी को तो दे ही सकता है, अपने आप को दे सकता है और ए बी को दे सकता है, क्योंकि ए के साथ में भी बी आता है। तो बी वाला कितना को दे सकता है? बी को स्वयं को दे सकता है और ए बी को दे सकता है। इसी प्रकार ए ए को दे सकता है और ए बी को दे सकता है। ओ जो होता है वो सब, सबको दे सकता है और ए बी जो होता है, ए बी, ये ए बी इन सबसे ले सकता है, ऐसा होता है। तो आगे बढ़ जाते हैं। इसका सही आंसर होगा ए बी या फिर बी। अगला, दिमाग की किस भाग में भूख लगने व भोजन से तृप्ति की अनुभूति कराने के केंद्र स्थित होते हैं? तो हमारे दिमाग में ऐसा कौन सा भाग है जो भूख का पता बता देता है? तो प्रमस्तिष्क, गोलार्ध, सेरेबेलम या हाइपोथैलेमस या मेडुला ऑब्लांगाटा। तो इसका सही आंसर है हाइपोथैलेमस। क्या है? हाइपोथैलेमस। अगला, मानव दिमाग में बुद्धि का केंद्र होता है। तो मानव दिमाग में बुद्धि का केंद्र जो होता है वो कौन सा है? सेरेबेलम, सेरेब्रम, मेडुला या इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर है सेरिब्रम। सेरिब्रम बुद्धि का केंद्र होता है हमारे मस्तिष्क में। सेरेब्रम किससे संबंधित है? पहला है यकृत से, हृदय से, दिमाग से या नाड़ी से। आप लोग समझ चुके होंगे किससे संबंधित है, दिमाग से। अगला क्वेश्चन, <coughs> सॉरी, मनुष्य के दिमाग का सबसे बड़ा भाग होता है कांका, अनुमस्तिष्क, प्रमस्तिष्क या मध्य मस्तिष्क। तो इसका सबसे अच्छा आंसर है प्रमस्तिष्क। प्रमस्तिष्क इसका सबसे बड़ा भाग होता है। मानव शरीर की किन कोशिकाओं में सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है? मस्तिष्क कोशिकाएं, पेशी, अस्थि या यकृत। तो सबसे कम पुनर्योजन शक्ति होती है वो मस्तिष्क की कोशिकाओं में होती है। इसीलिए कहते हैं कि कभी भी किसी व्यक्ति के सिर में चोट नहीं लगनी चाहिए, क्योंकि मस्तिष्क में चोट लग जाए तो बहुत दुखद होता है। आगे बढ़ें, क्योंकि वहाँ की कोशिकाएं कैसी होती हैं, उनकी शक्ति कम होती है, पुनर्योजन की शक्ति कम होती है, इसीलिए चोट को ठीक होने में बहुत समय लगता है।
आगे बढ़ेंगे। तंत्रिका तंत्र की लघुत्तम संरचनात्मक तथा शरीर क्रियात्मक इकाई है सेंट्रॉन, डेंड्रॉन, एक्सॉन या न्यूरॉन। तो तंत्रिका तंत्र न्यूरॉन से संबंधित है, इसके लिए बना न्यूरोलॉजी। आगे बढ़ेंगे। एक मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका है। मानव शरीर की सबसे बड़ी कोशिका क्या है? डब्ल्यूबीसी, आरबीसी, तंत्रिका तंत्र या इनमें से कोई नहीं। तो सबसे बड़ी कोशिका है तंत्रिका तंत्र। तंत्रिका तंत्र सबसे बड़ी कोशिका है मानव शरीर की। मनुष्य में मेरुदंड में कितनी जोड़ियां होती हैं? मेरुदंड में कितनी जोड़ियां होती हैं? अगर आपको ध्यान हो, पिछली कुछ वीडियो में एक क्वेश्चन आया था कि पसलियां कितनी जोड़ी पाई जाती हैं, तो पसलियां तो बारह जोड़ी पाई जाती हैं, लेकिन मेरुदंड इकतीस जोड़ी पाए जाते हैं। कितने पाए जाते हैं? इकतीस जोड़ी, यानी कि बासठ होते हैं। तंत्रिका तंत्र, मेरुदंड में तंत्रिका तंत्र कितने होते हैं? इकतीस होते हैं। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा है तो लाइक और शेयर ज़रूर करें तथा अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। साथ ही आप बेल आइकन दबा दें जिससे कि आपको डेली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। ठीक है, तो बेल आइकन ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।